नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे DELED exam 2023 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 7 दिसंबर 2023 की। बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे DELED छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, जो भी बच्चे DELED कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी गुड NEWS है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी बच्चों के लिए। आज से आप लोगों के examination form भी भरे जाएंगे। अब देखिए, कुछ बच्चों के मन में सवाल होगा कि सर हमारी 3 बार बैक लग चुकी है, क्या चौथी बार हमें मौका मिलेगा कि नहीं। देखिए, जब आज से आपका examination form भरा जाएगा ना, तो वहां पर जब कॉलेज वाले आपका examination form भरते हैं तो वहां पर आपका नाम शो होता है। देखिए, जिन बच्चों का नाम शो होता है वही बच्चे examination form भर पाते हैं, नहीं तो फिर देखते हैं उसके बाद क्या होगा। चलिए पहले आज की जो तमाम बड़ी खबर है ना, बहुत इंपॉर्टेंट बड़ी खबरें आई हैं। पहले देखिए, CTET को लेकर एक ऑफिशियल नोटिस आई है। आप में से 90% छात्रों ने CTET के लिए आवेदन किया होगा। तो आपको बता दें, अगर आवेदन करते समय आपसे CTET में किसी भी प्रकार की कोई गलती हुई है तो 4 दिसंबर सोमवार से लेके 8 तारीख तक, 8 दिसंबर 2023 शुक्रवार तक, ठीक है, आप CTET के फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, मतलब अगर आपसे कोई भी गलती हो गई, देखिए क्या क्या आप सुधार सकते हैं। उम्मीदवार अपना विवरण चेंज कर सकते हैं, पाठ्यक्रम, ठीक है, और परीक्षा शहर बदल सकते हैं। अगर आपका मन अभी नहीं करता लखनऊ जाने का, ठीक है भाई, आप लखनऊ छोड़िए, कहीं और चले जाइए, बिहार चले जाइए पेपर देने, दिल्ली चले जाइए, जहां मन करे आप सेंटर ले सकते हैं, ठीक है, चेंज कर सकते हैं। नहीं तो फिर बाद में आप परेशान होंगे कि सर आपने बताया नहीं। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। देखिए, एक काम जरूर करा करिए आप लोग, वीडियो को शेयर, ठीक है। अभी आप लोग परेशान मत होइए, 1st semester के छात्र बहुत टेंशन में, आप लोगों के लिए एक एक, ठीक है, सब्जेक्ट के अलग अलग आपको नई नई वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है, बिल्कुल परेशान नहीं होना है। अब देखिए, एक और बड़ी खबर आती है, बीएड डिग्री धारक 22,000 शिक्षक सेवा मुक्त होंगे। ये बहुत ही बड़ी खबर है, पटना से आ रही है। अभी इस अपडेट को हम आपके सामने रखेंगे। देखिए, हाई COURT का बड़ा फैसला, DELED डिग्रीधारी शिक्षक ही पढ़ा सकेंगे कक्षा 1 से 5 तक में। प्राथमिक स्कूलों में पढ़ा रहे 22,000 बीएड डिग्रीधारी शिक्षकों की नौकरी पर संकट आ गया है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि बीएड के छात्रों को बाहर किया जाएगा। ये बहुत ही बड़ी अपडेट है, ठीक है। आप देखिए, पहले छठे चरण के लिए 2019 में हुआ था नोटिफिकेशन, 2021 में नियुक्ति मिली। अब अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर भी जो 69,000 शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन आया था वो 2018 दिसंबर में, 2019 में उन बच्चों का पेपर हुआ था। पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। BPSC की शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा आज से शुरू हो रही है। पहले दिन 16 मजिस्ट्रेट व 14 पुलिस पदाधिकारी तैनात, ठीक है। तो पटना से लगातार अपडेट्स आपको देखने को मिल रही है। तो आज से देखिए, शिक्षक बनने का जिन बच्चों का सपना है वो साकार हो सकता है, बस अच्छे से पेपर देना है, ठीक है। 14,000 विद्यालय अध्यापकों के योगदान का आज अंतिम दिन है, ठीक है। ये देखिए, शिक्षा विभाग को अब अपील में जाना चाहिए।
बाकी देखिए, बिहार में बीएड पास बाईस हजार शिक्षकों को हाई COURT से झटका मिला है। कहा कक्षा एक से पांच तक के लिए योग्य नहीं है छात्र बीएड के। तो आप में से बहुत से बच्चों को लग रहा होगा एक समय कि चलो बीएड कर लेते हैं, फायदा मिलेगा। देखिए, इसीलिए हमेशा लालच नहीं करना चाहिए। अगर आपके मन में था कि भैया हमें वन टू फाइव लेना है तो बस आंख बंद करके आपको DELED ही करना चाहिए, ठीक है। अगर आप छह से आठ में जा रहे हैं तो भी DELED आपका काम हो रहा है। जब आप नौ से दस में टीजीटी लेवल में अगर आप सोचने लगे तो आप बीएड की तरफ जाइए। लेकिन आप उस समय कुछ बच्चों ने ये सोचा कि चलो भैया इधर भी फायदा लेंगे इधर भी लेंगे, अब वो बच्चे कहीं के नहीं हुए, ठीक है। पूरी अपडेट आपके सामने रखेंगे। परीक्षा DATE SHEET कुछ ऐसी होगी। देखिए, आपके मन में एक सवाल था कि सर क्या जो हमारी 1st semester में बैक लग गई है उसका एग्जाम अभी दिसंबर के लास्ट वीक में होगा कि बाद में होगा। देखिए, आपको बताना चाहेंगे कि फर्स्ट और थर्ड के लिए अभी तक नोटिफिकेशन आया नहीं है, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो हो सकता है कि फर्स्ट और थर्ड का जो पेपर है वो 2024 में चला जाए, ठीक है। लेकिन जो अभी होने वाला है वो होगा पेपर हमारा सेकंड सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर परीक्षा, ठीक है। ये विज्ञान और गणित, ये दो सब्जेक्ट जरा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इसी में बच्चे उलझते हैं। बाकी लास्ट दिन आपका दो ही पेपर रहेगा, हिंदी और इंग्लिश, तो यहाँ पर टेंशन आपको ज्यादा नहीं होगी। और उसके बाद चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा DATE SHEET में क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी विज्ञान और गणित पर फोकस होना चाहिए। चतुर्थ में इंग्लिश और सेकंड में भी जो इंग्लिश का सब्जेक्ट है ना, कभी-कभी क्या होता है कि पूरी तरीके से ग्रामर पोर्शन दे दिया जाता है, जिस वजह से बच्चों की बैक लग जाती है। देखिए, जब ग्रामर कम रहेगा तो डेफिनेटली आप 25 में से एक अच्छा स्कोर कर जाएंगे, 12 प्लस नंबर लाना 12 से ज़्यादा एकदम आसान हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखिए, पहले आज शुरू हो रहा जो examination form भरने की हमारा प्रोसेस, तो 7 दिसंबर से शुरू होगा और 13 तारीख तक चलेगा, ठीक है। तो भैया आप कॉलेज से संपर्क में रहिएगा, टच में रहिएगा, बात करते रहिए कॉलेज से। बहुत से बच्चे गलती ये करते हैं, बिल्कुल कॉलेज भूल ही जाते हैं और सोशल मीडिया पर भी ध्यान नहीं देते, फिर वो परेशान होते हैं, ठीक है। तो फेल छात्रों के पास एक अच्छा मौका रहेगा। जरा इस अपडेट को देखते हैं कि बिहार में हो क्या रहा है। जी हाँ दोस्तों, एक्सपर्ट का क्या रिव्यू आया। 2018 में एनसीटीई की गाइडलाइन के आधार पर ही बीएड वाले प्राथमिक शिक्षक बने थे। एनसीटीई के अनुसार 6 माह का ब्रिज कोर्स करने के बाद ये 1 से 5 तक में पढ़ाने के लिए योग्य माने गए थे। इनको हटाना व्यवहारिक नहीं होगा, विभाग को सुप्रीम COURT में अपील करनी चाहिए, ठीक है। शिक्षा विभाग के पूर्व संयुक्त निदेशक आर एस सिंह ने कहा है, ठीक है। एक और बात जरा देखिए, देखिए COURT से बड़ी सरकार ने एक बात याद रखिएगा, जो भी COURT का फैसला होता है वो अंतिम होता है। पटना हाई COURT ने सुप्रीम COURT के निर्णय के आलोक में बुधवार को अपना फैसला देते हुए यह स्पष्ट किया कि राज्य में प्राथमिक कक्षाओं 1 से 5 तक में बीएड डिग्रीधारी शिक्षक के रूप में नियुक्ति नहीं होंगे। COURT ने कहा कि प्राथमिक कक्षाओं में DELED डिग्रीधारी शिक्षकों को ही नियुक्ति की जाएगी। न्यायाधीश के विनोद चंद्रन और न्यायाधीश राजीव राय की खंडपीठ ने ललन कुमार व अन्य द्वारा बड़ी संख्या में दायर की गई रीट याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए यह आदेश पारित किया। पटना हाई COURT ने इस मामले पर सुनवाई पूरी कर अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था, जिस पर बुधवार को फैसला सुनाया गया। हाई COURT के इस आदेश से लगभग बाईस हजार शिक्षकों की नौकरियां प्रभावित हो सकती हैं, जिनकी नियुक्ति इस मामले में सुनवाई के दौरान हुई है। COURT में 28 जून 2000 ठीक है 18 को एनसीटीई द्वारा जारी की गई सूचना को चुनौती दी गई थी, जिसमें प्राथमिक कक्षाओं में बीएड डिग्री धारक शिक्षकों को भी प्राथमिक स्कूलों में शिक्षकों के लिए योग्य माना गया था। इसी अधिसूचना को देवेश शर्मा बनाम केंद्र सरकार व अन्य के माध्यम से सुप्रीम COURT में चुनौती दी गई थी। सुप्रीम COURT ने इस पर अधिसूचना को रद्द भी कर दिया। COURT ने को बताया गया था कि एनसीटीई द्वारा 28 जून 2018 को जो अधिसूचना जारी की गई है, उसमें बीएड डिग्री धारक शिक्षकों को भी प्राथमिक कक्षाओं में नियुक्ति के लिए योग्य कहा गया था। उसमें कहा गया था कि प्राथमिक स्कूलों में अगर बीएड का कोर्स किया तो कोई उम्मीदवार शिक्षक के पद पर नियुक्त होना चाहता है तो उसे प्राथमिक शिक्षा में दो वर्षों के भीतर छह माह का एक ब्रिज कोर्स करना जरूरी है। लेकिन सुप्रीम COURT ने सर्वेश शर्मा बनाम केंद्र सरकार व अन्य के मामले में एनसीटीई के उस अधिसूचना को रद्द कर दिया था। ठीक है, सुप्रीम COURT ने स्पष्ट किया था कि प्राथमिक कक्षाओं में पढ़ाने के लिए DELED डिग्री धारक शिक्षकों को ही नियुक्त किया जाएगा। तो दोस्त, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है, महत्वपूर्ण जानकारी है कि बीएड छात्रों को जो पुरानी वैकेंसी है वहां से भी बाहर निकाला जा रहा है। तो भैया अब तो गलती मत करिएगा ना, ठीक है, उम्मीद पर मत चलिए। सुप्रीम COURT का फैसला अंतिम फैसला होता है, ठीक है, उससे बड़ी कोई COURT नहीं है। अब सरकार भी देखिए इसमें दखल क्यों देगी, बताइए सरकार का क्या लेना देना, ठीक है। अब ऐसे सरकार हर जगह दखल देने लगे तब तो भाई बात ही अलग है, COURT ही खत्म हो जाए, ठीक है, कि बार बार अध्यादेश आया ऐसा कुछ, ठीक है। इसमें हो सकता है कि बीएड के छात्रों को एक बार मौका मिल जाए, क्योंकि भाई वो नौकरी जो कर रहे हैं उनके साथ ये नाइंसाफी हो जाएगी। देखिए दोस्तों, एक बार जब आपकी नौकरी लग जाती है ना तो फिर आपकी तैयारी भी खत्म हो जाती है, आपको लगता है कि अब हमारी लाइफ सिक्योर हो गई है। लेकिन उसके बाद देखिए, जिन बच्चों की नौकरी नहीं लगी थी, जो वेटिंग में थे, उनके लिए चलिए अलग बात है, लेकिन जिनकी लग गई है, जो नौकरी कर रहे हो, उनको हमारे हिसाब से बिल्कुल नहीं निकालना चाहिए, ठीक है। अब जो बच्चे नहीं पाए हैं तो चलिए वो कहीं ना कहीं से अपना जुगाड़ पानी कर रहे होंगे, लेकिन अब जो पा गए हैं उनको निकालना ठीक नहीं होना चाहिए। तो CTET में ऑनलाइन करेक्शन की डेट कल लास्ट है, 8 दिसंबर तक कर सकते हैं अगर कुछ भी आपको चेंज करना है। बाकी दोस्तों परीक्षा date sheet, result, scrutiny result जल्दी दोस्तों लिंक एक्टिवेट होगा, कमेंट बॉक्स में लिंक है जहां से आप अपना RESULT डाउनलोड कर पाएंगे। फेल छात्र भी दोस्तों कॉलेज पहुंचिए, अपना बैक फॉर्म भरिए। और CTET का नोटिफिकेशन तो कंप्लीट है, यूपी टेट के लिए वेट करिए, 2024 में यूपी टेट का भी पेपर होगा। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड। आपका दिन शुभ हो।